सो भाई यार सभी को राम राम। आज है हमारे हंड्रेड Rep Challenge का डे थर्टी टू और भाई कंसिस्टेंसी is the key. आज मैं इस भाई वर्ड पे मान गया, क्योंकि मैंने अपने अंदर जो चेंजेस किया, क्योंकि अभी मैं जो एक महीने से अभी हमारा अभी Challenge का एक महीना हो गया है, अभी आज हमारा थर्टी टू है, तो अभी जो एक महीने से मैं जो कंसिस्टेंट कर रहा हूँ भाई और अपने बॉडी में इतना चेंजेस देख रहा हूँ ना, अभी मैं गेनिंग पे हूँ भाई, एक नंबर मेरा मतलब खुद को फील हो रहा है, जो पंप लग रहा है बॉडी भाई ये अभी नॉर्मल है, अभी वर्कआउट करूँगा तो ये और पंप हो जाएगा। और अभी वेट भी काफ़ी अच्छा बढ़ गया, अभी हमारा सेवेंटी फोर के जी हो गया है, ठीक है। तो भाई जिसे बोलते हैं कंसिस्टेंट रहो, कंसिस्टेंट रहो भाई, बिल्कुल कंसिस्टेंट रहोगे आपको रिजल्ट मिलेगा। और भाई ये सब चेंजेस मैं अपने बॉडी में फर्स्ट टाइम फील कर रहा हूँ, मतलब मुझे लग रहा है कि हाँ मैं कुछ कर रहा हूँ, क्योंकि भाई इससे पहले इतना डिटर्मिनेशन के साथ मैंने आज तक कुछ नहीं किया था। ये फर्स्ट टाइम है इतना डिटर्मिनेशन के साथ मैंने आज तक पढ़ाई भी नहीं किया होगा भाई, जितना डिटर्मिनेशन के साथ मैं अभी अपने बॉडी पे एक महीने से ध्यान दे रहा हूँ, क्या खाना है क्या नहीं खाना है, कब वर्कआउट करना है कब नहीं करना है, मतलब एक महीने से जो अभी कंटिन्यूस मैं हूँ, मुझे काफ़ी अच्छा अपने बहुत अच्छा फील हो रहा है अपने ऊपर भी, और प्राउड भी काफ़ी फील कर रहा हूँ कि हाँ कुछ कर रहा हूँ भाई, ठीक है। ऐसा अभी एक गोल लेके चल रहा हूँ, ठीक है। मैं भी यही बोलना चाहूँगा कि आप गोल लेके चलो भाई। काफ़ी अब जैसे मुझे यहाँ पूरा फील हो रहा है बल्कीनेस, ठीक है, काफ़ी ब्रॉड, अब चेस्ट भी काफ़ी ब्रॉड हुआ है पहले से, क्योंकि अब मैं वेट्स भी अब ज़्यादा कर पा रहा हूँ, क्योंकि पहले मैं चौबीस किलो अट्ठाईस तक ही जाता था, अब मैं छत्तीस किलो इंक्लाइन, छत्तीस किलो ईच हैंड में इंक्लाइन बेंच प्रेस मार रहा हूँ। आज अपन थर्टी एट भी ट्राई करेंगे, आज अपना चेस्ट वर्कआउट है, लेकिन Challenge में आज हम एब्स लेंगे, ठीक है, क्योंकि एब्स अभी मैंने टारगेट नहीं किया बहुत समय से और हमें एब्स पे ध्यान देना होगा, क्योंकि जैसे जैसे वेट बढ़ रहा है हमारे, देख लो ये फेड होते जा रहा है, तो ये हमें अपनी पूरी बॉडी पे फोकस करना है, ठीक है। तो इसलिए अभी मैं अभी एब्स पे मतलब हफ्ता हफ्ता दस दिन हो गया मैंने बिल्कुल ध्यान नहीं दिया है। तो वही क्या है, देखो ये अभी जैसे अब धीरे मेरे लिए भी बोल सकते हो नया चीज़ है, क्योंकि अभी मैं पहले वर्कआउट कर लेते थे कुछ टाइप, कुछ भी कर लो इस टाइप का था, लेकिन अभी नहीं, अभी भाई अपन अपना एक गोल है, पूरे बॉडी को एक अच्छा सा अपना शेप देना है, ठीक है। तो लेग सही चल रहा है अपना, आर्म्स भी अब, आर्म्स तो मेरे बहुत पतले थे पहले, और अब तो भाई मतलब मैं बहुत खुश हूँ अपने अब आर्म्स से। इसको अभी और अपन बल्क करेंगे, बिग करना है अपने को, ठीक है, आर्म्स को। ये तो आर्म्स मेरे बहुत पतले थे, क्या उस समय फुटबॉल भी खेलता था, उस समय फुटबॉल भी खेलता था, तो अब चाहे जितना भी वर्कआउट कर लूँ जाके फिर दो घंटा फुटबॉल खेलना है, तो सबसे पहले मेरे आर्म्स में ही फ़र्क दिखता था, हम पतले हो जाते थे। तो अब भाई मैं आपको यही बोलना चाहूँगा भाई लगे रहो, लगे रहो, आपका जो रिजल्ट है, आपको जो चाहिए, आप जो करना चाहते हो, जो बनना चाहते हो भाई वो होता है। ये मैंने एक महीने में भी सिर्फ रियलाइज़ किया, अभी तो मुझे दिसंबर तक का मैंने लिया है Challenge, दिसंबर तक मुझे अभी इस फेज़ में रहना है। खैर ये 100 Rep Challenge तो अभी सत्तर दिन में कंप्लीट हो जाएगा, लेकिन दिसंबर तक अभी मुझे अपने पूरा कंप्लीट मैंने ठान के रखा है, दिसंबर तक एक अच्छी तगड़ी बॉडी बनानी है भाई। तो ऐसे ही छोटे छोटे गोल्स के साथ आगे चलो, क्योंकि गोल अपना रखोगे तब आप आगे बढ़ पाओगे, ठीक है। अभी हम चलते हैं जिम, बढ़िया अभी एक चेस्ट वर्कआउट लेते हैं और आज एब्स एब्स का भी वर्कआउट करेंगे, ठीक है। और प्रॉपर डाइट ये सब भाई बहुत ज़रूरी है। आपका जो गोल है आप उसके तरफ भाई एक बढ़िया सा लिस्ट बनाओ। मैं भी सब कुछ लिख के रखा हूँ, लिखना ज़रूरी है क्योंकि आप जब लिखोगे तभी आप कर पाओगे। अगर आप सिर्फ मन में ही रखोगे ये करूँगा ये ना, आप चाहे जितना भी जो करना है कर लो, नहीं हो पाएगा, आपको लिखना पड़ेगा। ये मेरा जो है, मैं जो इम्प्लीमेंट करता हूँ मेरे अपने पे है, ठीक है। बाकी आप ये भी इम्प्लीमेंट अपने पे भी इम्प्लीमेंट करके देखो, आप उससे लिख के रखो, कहीं दीवार पे चिपका लो या फिर उस चीज़ को डेली देखो, देखो रिजल्ट मिलेगा। तो भी चलते हैं जिम, बढ़िया अपना वर्कआउट कंप्लीट करते हैं। उससे पहले अपन लेते हैं दही, अपना प्री वर्कआउट। अभी तो भाई अभी अपन दही और काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिल रहा है भाई दही से, तो मैं बोलूँगा दही पनीर अभी अपना यही चल रहा है और दो स्कूप प्रोटीन अभी ले रहा हूँ, ठीक है। बाकी डाइट के बारे में और अच्छे से डिटेल में बात करेंगे आगे, मिलते हैं सीधा जिम। सो फाइनली हम जिम पहुंच गए। जिम पहुंचते हुए आज हमारा था चेस्ट वर्कआउट। तो पहले हमने अच्छे से आज चेस्ट का वर्कआउट किया और काफ़ी अच्छा पंप आया भाई चेस्ट का। उसके बाद हमने एब्स का वर्कआउट लिया और आज हम ये साइड प्लैंक क्रंच करके अपना 100 Rep Challenge का डे 32 करने वाले थे कंप्लीट। सो भाई साइड प्लैंक आप करने के लिए आपको, आप जैसे मैंने स्टेपर यूज़ किया है, आप कोई भी एलिवेशन यूज़ कर सकते हो। आप चाहे तो भाई इसे बेंच पे भी कर सकते हो या फिर आप बॉक्स का भी यूज़ कर सकते हो। सिंपल आप अपने एल्बो को ऐसे रख के, जैसे मैंने रखा है, साइड प्लैंक में आ जाएंगे और उसके बाद ये अप डाउन मूवमेंट करेंगे। ये साइड प्लैंक क्रंचेस करने से आपका सबसे पहला बेनिफिट ये है कि जो आपके ऑब्लिक्स मसल्स होते हैं वो इसमें मेनली टारगेट होते हैं और आपके जो हैंडल्स होते हैं, जो आप बोल, जिसे हम लव हैंडल्स बोलते हैं, ठीक है, ऑब्लिक्स मसल्स होते हैं, वो इससे काफ़ी अच्छा ट्रेन होता है। और ये और इस वर्कआउट को और इफेक्टिव बनाने के लिए आप इसके पहले कार्डियो वर्कआउट करके फिर इस, इस वर्कआउट को करिए, काफ़ी अच्छा और इफेक्टिव रिजल्ट आएगा और आपको जो आपके एब्स हैं, जो आपके ऑब्लिक्स मसल हैं, आपको अच्छा शेप देने में बहुत हेल्प करेगा। तो आज हमने इसी के 100 प्ले किया अपना Challenge कंप्लीट। उसके बाद हमने थोड़ी देर पोजिंग की प्रैक्टिस की और भाई आर्म्स हमारे काफ़ी तगड़े हो रहे हैं भाई।
सो फाइनली यार हम घर आ गए और भाई आज का चेस्ट वर्कआउट काफ़ी अच्छा रहा। आजकल वर्कआउट में बहुत मज़ा आ रहा है क्योंकि अब मैं थोड़ा हैवी लिफ्ट कर पा रहा हूँ, काफ़ी अच्छा पंप आ रहा है बॉडी में भाई, बहुत तगड़ा भाई चेंजेस आ रहा है और काफ़ी मज़ा आ रहा है। तो बस अभी हमने घर आके अपना डाइट लिया, पहले प्रोटीन वे प्रोटीन लिया, उसके बाद अपन बस जो घर पे बना था रोटी सब्जी ले रहे भाई, ठीक है। और आप लोग सोचते हो कि भाई कुछ अलग खाना पड़ता है, कुछ अलग नहीं खाना पड़ता भाई, जो घर का है वही बढ़िया से खाओ दबा के, ठीक है। कितने क्वांटिटी में खाना है बस उसका ध्यान रखना, ओवर ईटिंग ठीक है मत करना।
और बस प्रोटीन का जो इंटेक है बढ़ा दो। एक जनरली आपको अगर Fitness चाहिए उसके लिए बता रहा हूँ, ठीक है। अगर आपका कुछ गोल और अलग है तो उसके लिए भाई आपको थोड़ा सा रिसर्च ये सब करके फिर करना। बाकी अगर आप चाहते हो नॉर्मल, जैसे मैं, मेरा ऐसा कुछ गोल नहीं कि एकदम ऐसा हैवी बनना है, मेरा गोल एक नॉर्मल मतलब अच्छा फिजिक रहे उसके हिसाब से। तो ये है, मैं अपना डेली का जो मेरा सत्तर अभी सेवेंटी फोर के जी जो बॉडी वेट है उसके हिसाब से मेरा अभी अस्सी से नब्बे ग्राम प्रोटीन मुझे डेली लेना है, ठीक है। इसके हिसाब से जो अभी मेरा गोल है। आपका गोल और है कि आपको और पूरा लीन मसल चाहिए तो आपको कम से कम हंड्रेड से एक सौ बीस के बीच में आपका वही वन पॉइंट फाइव पर के जी के हिसाब से आपको अपना प्रोटीन इंटेक बढ़ाना पड़ेगा। तो ये छोटे छोटे चेंजेस है। बाकी यार जो घर का है वही खाओ बढ़िया से दबा के, और प्रोटीन का बस वही थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ता है। और जैसे भी मैंने बहुत समय से कुछ बाहर का नहीं खाया था तो आज थोड़ा सा मन हुआ बाहर का ऐसा कुछ खाने का, तो बाहर पे ना खा के बस मैं यार ये मैगी ले आया, ठीक है, ये नूडल्स ले आया। तो इसका अभी यही खाने के बाद थोड़ा सा ये सूप वाला बस बना के थोड़ा सा चटपटा खाने का क्या है अभी थोड़ा सा सादा खाना ज़्यादा खा रहा हूँ, जैसे सैलेड हो गया, फिर प्रो, वे प्रोटीन रोटी, यही सब चल रहा है। बाहर का भी मैंने बहुत टाइम टाइम से कुछ नहीं खाया है, ठीक है, तो इसलिए आज थोड़ा सा मन हुआ कि नहीं खाया जाए। तो ऐसे मैं अपने आप को जैसे ट्रीट दे रहा हूँ। अभी दस पंद्रह दिन से अभी मतलब बोल सकते हो कि बाहर का कुछ नहीं खाया, चटपटा ये सब आज थोड़ा मन हुआ तो बढ़िया है। अभी इसमें प्याज मिर्च सब डाल के थोड़ा बनाते हैं, थोड़ा से चटपटा और खाते हैं। तो ऐसे ऐसे आप यार अपने आप को ट्रीट दे सकते हैं। मैंने अपने आप को ट्रीट दिया कि हाँ भाई तू ये ले ले, तूने इतना मेहनत किया उसके लिए, ठीक है। बाकी अपना ऐसा नहीं है कि एकदम वह, वह पूरा एकदम डिसिप्लिन, डिसिप्लिन तो है, लेकिन एक बोलते हैं ना कि नहीं अब क्यों खाया ये, वैसा आप मेरा नहीं है भाई, मैं अपना खा सकता हूँ क्योंकि मैं उतनी मेहनत कर रहा हूँ, तो ये मैंने अपने आप को ट्रीट दिया है, ठीक है। बाकी अगर वीडियो अच्छा लग रहा है, आपको मज़ा आ रहा है, कुछ सीखने को मिल रहा है, अगर आप मेरे साथ भी अगर मेरे साथ भी अगर आप वर्कआउट कर रहे हो अपने, ठीक है, आप भी अगर कुछ गोल लेके चल रहे हो तो भाई ऑल the best. बाकी मिलते हैं अब कल, बाकी और बढ़िया आज अपना हुआ। और भाई गर्मी बहुत है तो अपने आप को हाइड्रेट रखो, क्योंकि अभी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही है, ठीक है, अपने आप को हाइड्रेट रखो। बाकी मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ।